दोस्तों अरे नहीं कंट्रोल हो रहा है कंट्रोल नहीं रहा है अब लोग सब लोग हैंगे ना रुकू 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 पहले तुम्हीं खालो बिना सॉस के खालो पहले आज बुतालो अपना है नहीं तो चले दोस्तों हम लोग भी खालेते हैं और आश्वी सिम सब मार पीट गर के सब गिरा देगी हैलो दोस्तों स्वागा था आप लोग का हमारी यूट्यूब चैनल अभिनात प्रतिस्था व्लॉग में और दोस्तों अभी हम लोग आ गया है च्छत पे क्योंकि अभ आज के अरूई के पकोडी तो लोग Shaun क्वाया आ पर शॉब लगा है कि यहां पर शुन त्यारीय कर रहीया है सरा है उक्षा कômें और में देशी चूला बैठने के लिए बैठने दोस्तों कोई बात नहीं नहीं बैठेगी तो अपना गुमती रहे और वीडियो पसंद आ तो लाइक करेगा चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करेगा तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों प्रतिष्टा जी ने अरुई के पत्तों को बरिक बरिक सा काट लिया है और यह त्यार हो गया इसको मिस्रल को हम लोग त्यार कर लेंगे बेसान और इसके साथ में और सारा समान भी हम लोग लेकर के आ गए हैं यह देखे कड़ाई ओखली यह नहीं होता है कुटनी और यह मसाले वाला और यह रातिल नमक सारे चीज़ा में लोग लेकर के आगए हैं अब मिला दे ना इसमें बेसान और आज अ कैसे लग राश्वी मजा रहा है है मजा रहा है ओके और यहां आश्वी अपना मजा ले रही है घूम घूम करके और प्रतिस्टा जी अपने काम में भीड़ी हुई है जल्दी जल्दी बना लेते हैं क्योंकि रात होने वाली है तो दिक्कत हो जाएगा रात होने से पहले हम लोग इसको खतम कर देते हैं बन ओपर से रुप्लेन जा रहा है और आश्वी इसे कितना ध्यान से देख रही है बाबू एएरोप्लेन कहा है प्र अब एरोप्लेन कहा है उपर आफिक है दोस्तों यह देखिए बहुजी का पत्ता और सारा चीज मिला करके हम लोगों ने त्यार कर लिया है और अब बारिया आती है देशी चुले में लकड़ी से आग जलाने की तो अब चलिए आग जलाते हैं तो अब यह कैसे प्लास्टिक से प्लास्टिक से कैसे अब देखा तो यह देखिए आग लगा दिया है आग लगाने में यह माहीर है शकल सही आप लोग जलाने में माहीर हैं अपनी जैसा समझ लियो हम नहीं अग लगाते हैं अरे बहुत जादा मतब रखेंगे कहां छोड़िये उसको अब बस उतना ही पहली बार है ना तो सब काम पहली बार होता है फिर लेकिन देरे देरे अच्छा हां पीछे गिर गया यह यह देखो जाल रखो प्रयां करो रहा है के की नहीं होती है बहुत अच्छा जाल रहा बहुत अच्छा बनता है जल ना रहा है नहीं जल नहीं था है अब पहली बार पता ने देखिए अच्छा नेते रुप गया है गर ड्मै जल शुर्ण मुर्ण ना रहा है, हाय को लोगар जाल जल कर दोми म notes are इंशग जल यह देखिए दोस्तों इतनी तारी पकड़िया हम लोगों ने बना लिये तल की निकाल लिया है और इधर अभी और थोड़ा सा बाकी है इसको भी बना लेते हैं जल्दी से वैसे आग बहुत तेज है ना तो तेल जल्दी से गरम हो जा रहा और जल्दी से जल भी जा रहा है क् तो थोड़ा अंदाजा कम है कि कितना में लकडी बारा लगाएं इसमें आक में इसलिए गरबल हो जा रहा है तो अगली बार तो तैसा नहीं हुआ उमीद है हम लोग को अब देख रहे हैं सही हो रहा है हो रहा है अब आच नॉर्मल हो गया है हाँ वही आच जो पहले तेज था ना लकडी शुरुवात की थी अब नॉर्मल अब तो होई जाएगा पहले बार है ना ठोड़ा बहुत तो दोस्तो इस बार जो हम लोग घानी डाले है इसमें बनने के लिए इस बार लगरा है हमपो का और अच्छा बनाए इसके पहले वाले में थोड़ा से जल्दी जल्दी same season तो बसे 6 लगए वहां में को लगर है और देखे दीरे धरे पक् ते क्योंकि बहुत तेज़ प्यास लगा है आश्वी तुमको भी लगाया प्यास तुम्हीं प्योगी हूं चीक है ला रहे हैं दोस्तों यह देखिए इसके अंदर ग्लास भी दिया है मस्त इसमें से निकालते हैं और यहां से पानी ले लेते हैं ग्लास का भी टेंसन नहीं ज यह एक साथ काएंगे ना हां यह देखिए दोस्तों अरुई की पत्ते की पकोड़ी हम लोग की बन के तयार है और प्रतिष्टा जी ने भी अपना हाथ वाथ धुल लिया है और अब इसको आख को ऐसे छोड़ देते हैं यह तो अपने आप ही बुच जाएगा उसको सही कर पानी उद्धर चला जा और अधर आश्वी एकदम से तेजी में पकोड़ी खाने के लिए तो चली दोस्तों अब इसको जल्दी से खा लेते माना ठंडाव जागा तो मज़ा नहीं याएगा इतना सा बसबसा था इतना सा अरे हम लोग का काम चल जाएगा यह देखे दोस्तों मैगी रिस टोमेटो केचप पिछकू क्या हुआ बाबू इतना तेजी यह बाबू तुमको खाने का बताओ खिला रहे हैं खिला रहे हैं देखो सॉस लेने गए थे ना अब सॉस के साथ हम लोग खाएंगे दो सेथिते हैं आप स्पार्स मियर्ण है कैसा बना है लोग लेकिन प्रके साथ ढहनो जो चलते हैं कि कैसा बनाया है अरे इंकालो प्लेट में निकालो प्लेट में चटर पंटर शास घैना ऑब अच्छ लगेगा यहां बहुत जादा देसी समान के साथ भी देसी समान भी मिक्स हो गया है बहुत जादा लिजे बहुत जादा पुरा गिरागर आप खाया आप खाये नदी बहुत थेस्टी है यार गाइस बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनाया एक दाम मस्त मज़ा आ गया और खुश्बु आ रहे ना हुआ पुश्बु बहुत अच्छा रहा और तेस्ट भी बहुत अच्छा है और सॉस के साथ पिछकु पिछकु यह इसा सब्द है बार वाद उसी ने इधर उदर पिछक पिछक जा रहा है खुदी बोलते बोलते पिछकु के साथ बहुत रिष्टी लग रहा है मज़ा आ गया तो दोस्तों मीद करते हैं आज का व्लोग आप लोग को पसंद आया होगा तो पसंद रहे तो लाइक का बटन फिर से जरूर दबा दिजेगा और चैलेंड पर नहीं ह